फ्रेंड्स, सूजी को लेकर आज मैं आपके साथ में तीन ऐसे तरीके शेयर करूँगी जो आपके काम को काफ़ी जो है हद तक आसान बनाने के, घंटों के काम जो है आप मिनटों में कर पाएंगे। बहुत ही शानदार और यूज़फुल जो है ट्रिक्स बताऊंगी। वीडियो फ्रेंड थोड़ा सा भी अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक करना बिल्कुल नहीं भूले, इससे हमें जो है एक अच्छा सा मोटिवेशन मिलता है। तो चलिए फ्रेंड जल्दी से स्टार्ट करते हैं वीडियो। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर ले लिए हैं सूजी। मेरे पास में ये दो कप सूजी हैं। आप चाहे तो किलो दो किलो कितनी भी सूजी ले सकते हैं। सूजी अक्सर जो हम लेकर आते हैं तो बहुत सारी लेकर आ जाते हैं, लेकिन इसमें जो है कीड़े वगैरह लगने का बहुत ज़्यादा डर रहता है, फंगस वगैरह लग जाते हैं। तो इससे बचने के लिए फ्रेंड्स मैं यहाँ पर ले रही हूँ तेज पत्ता। तो मैंने दो तेज पत्ता लिया है, एक छोटे सा टुकड़ा जो है दालचीनी का लिया है। अगर आपकी सूजी ज़्यादा है तो नीचे डिब्बे में दो तेज पत्ता डाल दीजिए, फिर सूजी डाल दीजिए, उसके ऊपर फिर से आप जो है एक तेज पत्ता डाल दीजिए, बीच में जो है आप दालचीनी का टुकड़ा डाल दीजिए। इससे आपकी सूजी जो है लंबे समय तक चलेगी, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी, कीड़े नहीं लगेंगे, फंगस नहीं लगेगा। तीन से चार महीने जो आप आराम से सूजी को यूज कर सकते हैं। तो फ्रेंड टिप्स आपको थोड़ी भी अच्छी लगी हो तो लाइक करना बिल्कुल नहीं भूलें। और सूजी को लेकर दूसरा तरीका फ्रेंड्स ये है कि अगर आप सूजी को लेकर आ जाते हैं, अगर आपके पास में तेज पत्ता नहीं है, दालचीनी का टुकड़ा भी नहीं है, तब आप क्या करेंगे कि सूजी आपकी जो है लंबे समय तक चले, बिल्कुल भी ख़राब नहीं हो। तो इसका भी बहुत ही शानदार सा तरीका बताऊंगी जो आपको काफ़ी जो है पसंद आएगा। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर फिर से दो कप सूजी ले ली है और दो कप सूजी को लेने के बाद गैस के ऊपर मैंने एक भारी तले की कढ़ाई रख ली है। अभी हम गैस को मैंने ऑन कर दिया है। अभी हम इसके अंदर डालेंगे सूजी। यहाँ पर मैंने तेल घी कुछ भी यूज़ नहीं किया है, कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं है फ्रेंड्स आपको। ऐसे ही जो है आप सूजी को डाल दीजिए। तो यहाँ पर मैंने दो कप जो है सूजी डाल दी है। लगातार जो है हम चलाकर इसको पकाएंगे। पाँच मिनट हम जो है इसको पकाना है। गैस की फ्लेम को हम यहाँ पर बिल्कुल लो रखेंगे, हाई या मीडियम पर नहीं रखना है, वरना हमारा सूजी का कलर जो है वो चेंज हो जाएगा। सूजी का कलर जो है हमें यहाँ पर बिल्कुल भी चेंज नहीं करना है और पाँच मिनट तक लगातार लो फ्लेम पर हम इसको ऐसे ही पकाएंगे, जिससे सूजी में जितना भी मॉइस्चर होगा वो ख़त्म हो जाएगा और सूजी आपकी जो है लंबी समय तक चलेगी। तो यहाँ पर मुझे पकाते हुए चार मिनट हो चुके हैं। एक मिनट मैं इसे और पकाऊंगी। इसी तरह से कंटिन्यू चलाते रहेंगे। तो इसी तरह से आप जो है सूजी को भून के रख दीजिए और ये भुनी हुई सूजी जो है बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती है। इसे आप आराम से छः महीने तक जो है स्टोर कर सकते हैं। तो अभी मुझे लगातार भूनते हुए पूरे पाँच मिनट हो चुके हैं और सूजी जो है काफ़ी हद तक जो है इसका मॉइस्चर ख़त्म हो चुका है। तो अभी हम गैस को कर दिया है बंद।
थोड़ी सी देर ऐसे ही चलाएंगे क्योंकि कढ़ाई अभी जो है गर्म है। उसके बाद जो है हम इसको बाहर निकालेंगे। तो देखिए मैंने यहाँ पर एक थाली ले ली है, इसके अंदर सूजी को निकाल लेंगे बाहर। अभी जो इसको अच्छे से फैला लीजिए, ठंडा होने दीजिए। पूरा ठंडा होने के बाद आप इसे जो है किसी भी एयर टाइट डिब्बे में भर के रख दीजिए। इसमें अभी कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं है, ना ही तेज़ पत्ता ना ही दालचीनी। और ये सूजी जो है आराम से आपकी छः महीने तो चल जाएगी, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी। कभी भी आप जो है किसी भी काम में इसको ले सकते हैं। तो अभी चलते हैं हम तीसरे तरीके की तरफ। तो यहाँ पर मैंने फिर से वही कढ़ाई ले ली है। इसके अंदर डालेंगे हम आधा चम्मच तेल। इससे ज़्यादा जो है हमें तेल नहीं डालना है। तेल हल्का सा गर्म हो जाए उसके बाद में मैंने यहाँ पर डाल दी है एक कटोरी सूजी। आप चाहे तो दो कटोरी, चार कटोरी या छः कटोरी भी ले सकते हैं। मेरे पास फ़िलहाल जो है इतनी ही सूजी थी। तो इसको लगातार चलाते हुए हम पकाएंगे। कंटिन्यू चलाना है, छोड़ना नहीं है बीच में। गैस की फ्लेम जो है हमारी लो रहेगी और कलर हमें इसका बिल्कुल भी चेंज नहीं करना है। तो इसी तरह से फ्रेंड्स आप सूजी को जो है भून के रख दीजिए। उसके बाद जब भी आपको उपमा बनाना है तो तुरंत आप जो है सूजी को निकालिए बाहर और बनाइए। पाँच मिनट में जो है आपका उपमा जो है बन के रेडी हो जाएगा, बिल्कुल भी टाइम नहीं लगने वाला है। इसी तरह से आप जो है हलवे के लिए भी सूजी को भून के रख सकते हैं। जब भी हलवा बनाने लगे तो सूजी भुनी हुई रेडी होगी। तो हलवा बनाने में बहुत ही कम टाइम लगता है। लेकिन उसके लिए आपको ऑयल की जगह पर घी में जो है सूजी को भून के रखना पड़ेगा। इससे जो है सूजी बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी और हलवा बनाते समय बहुत ही कम टाइम में आपका हलवा जो है बन के रेडी हो जाएगा। मैं हर बार जो है इसी तरह से बनाती हूँ। तो देखिए फ्रेंड, लगातार चलाते हुए मुझे यहाँ पर तीन मिनट हो चुके हैं। एक अच्छी सी जो है खुशबू आने लगी है सूजी से, लेकिन दो मिनट हम यहाँ पर और पकाएंगे ताकि सूजी जो है हमारे अच्छे से भून जाए। इस तरह सूजी को भून के आप भी जो है एक महीने तक आराम से स्टोर करके रख सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी। जब भी उपमा या हलवा बनाना हो तुरंत सूजी को जो है डिब्बे से निकालिए, आराम से जो है आप एंजॉय कर सकते हैं। तो अभी देखिए दो मिनट हो चुके हैं और गैस को मैंने कर दिया है बंद। आधा मिनट हम यहाँ पर और चलाते रहेंगे ताकि सूजी हमारी जो है गरम कढ़ाई में अच्छे से भुन जाएगी। उसके बाद जो है हम इसको बाहर निकालेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, सूजी जो है हम अभी बाहर निकाल देते हैं। तो मैंने इसको प्लेट में निकाल दिया है। इसको भी हम अच्छे से फैलाकर ठंडा कर देंगे। सारी चीज़ों को ठंडा करने के बाद ही आप जो है किसी भी डिब्बे में डाल के रख दीजिए, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी। अगर आप उपमा के लिए इस सूजी को भून रहे हैं तो इसके अंदर आप मूंगफली भी डाल सकते हैं साथ में, ताकि आपको अलग से मूंगफली डालने की ज़रूरत नहीं होगी। तो फ्रेंड, तीनों तरीके में से कौन सा तरीका जो है आपको सबसे अच्छा लगा, कमेंट बॉक्स में कमेंट करना बिल्कुल नहीं भूलें। वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करें।
तो अभी देखिए दोनों सूजी जो है हमारी अच्छे से ठंडी हो चुकी है। अभी आप जो इसको एयरटाइट डिब्बे में भर के रख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलें। कौन सी ट्रिक्स आपको सबसे अच्छी, ज़्यादा अच्छी लगी कमेंट कर द्वारा ज़रूर बताएं। घंटी वाला बटन ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरे आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। अगर आप हमें फेसबुक पर देख रहे हैं तो मेरे पेज को फॉलो करना बिल्कुल नहीं भूलें। तो मिलते हैं एक और अच्छे सी वीडियो के साथ में, तब तक के लिए स्वस्थ रहे, मस्त रहे और अपना ख्याल रखें।